नमस्कार, सिटी पोस्ट में आपका स्वागत है। मैं स्नेहा भारती आपके साथ। Tejashwi yadav 2 दिवसीय दौरे पर रांची में हैं और आज उन्होंने कार्यक्रम में हिस्सा लिया। जी हाँ, प्रांतीय सम्मेलन कार्यक्रम बुलाया गया था आरजेडी की तरफ से। उस कार्यक्रम में तेजस्वी ने हिस्सा लिया और मंच से आरजेडी के नेताओं और कार्यकर्ताओं को संबोधित करते नजर आए। जी हाँ, इस संबोधन में Tejashwi yadav ने पूरी प्लानिंग बता दी कि किस तरह से बिहार के तर्ज पर ही झारखंड में भी पार्टी को मजबूत बनाया जाएगा। Tejashwi yadav जो प्लानिंग बताते नजर आए उसमें ये भी कहते नजर आए कि अब जिस तरह से खुद बिहार में Tejashwi yadav सक्रिय रहते हैं पार्टी के अंदर, ठीक उसी प्रकार अब झारखंड में भी तेजस्वी सक्रिय रहेंगे और झारखंड के प्रत्येक विधानसभा में 2 दिन गुजारेंगे। जी हाँ, हर विधानसभा इलाके में तेजस्वी जो है वे डेरा डालेंगे 2-2 दिनों के लिए और जिस तरह से बिहार के तमाम इलाकों का भ्रमण करते हैं, ठीक उसी प्रकार झारखंड में भी तमाम जगह जगह जाएंगे और तमाम जगहों का भ्रमण करेंगे, लोगों से फीडबैक लेंगे और पार्टी की जो विचारधारा है उस विचारधारा को जन जन तक पहुंचाएंगे। यानी कि झारखंड में तेजस्वी ने कमर कस लिया है कि अब पार्टी को पुरानी पार्टी बनानी है। जिस समय लालू यादव का जमाना था, जिस समय लालू यादव कमान संभाले हुए थे पार्टी की, उस वक्त झारखंड में पार्टी काफ़ी मजबूत हुआ करती थी। ठीक उसी प्रकार पार्टी को मजबूत करने की कवायद में तेजस्वी जुट गए हैं। सुनिए Tejashwi yadav पूरी प्लानिंग किस तरह से शेयर करते हुए नजर आ रहे हैं।
दोनों इस प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे और जयप्रकाश जी ने काफी काम जो है वो भी गिनवाने का काम किया कि क्या क्या काम हुआ। इसमें हम इतना कहना चाहते हैं कि जब तक आप लोग बैठ जाइए, जो खड़े प्लीज बैठ जाइए, बैठ जाइए, बैठ। हम इतना आप लोगों से कहना चाहते हैं, अभी समय कम है हमारे पास, लेकिन उस बैठक में यह फैसला हुआ कि अब हम खुद अपने से जो है जैसे बिहार का ध्यान पार्टी का देखते आए हैं, वैसे ही अब झारखंड के पार्टी का भी ध्यान हम खुद अपने से देखें। और बिहार और झारखंड हम लोगों के लिए अलग प्रदेश नहीं है, ये तो हमारा पुराना घर है।
आना जाना बचपन से ही हम लोगों का रहा, इसलिए ये पुराना घर है। और मेरा ये भी मानना है कि जब तक पुराना बिहार, पुराना बिहार क्या है, बिहार हो गया, झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया, जब तक पुराना बिहार विकसित नहीं होगा तब तक देश जो है हमारा तरक्की नहीं कर सकता, विकास नहीं हो सकता। इसलिए जो पुराना बिहार है उसको सुन लीजिए, अरे भाई सुन लो यार, यही दिक्कत है। भाषण हम लोग देने नहीं आए, हम लोग संदेश पहुंचाना है आदरणीय लालू जी का। संदेश को सुनिएगा ना, तो सुनिए ध्यान से, नहीं सुनिएगा तो गांव में जाकर के लोगों को क्या बताइएगा, जो सुनिएगा वही ना बताइएगा। तो देखिए, पार्टी को किसी भी हालत में हम लोगों को मजबूत करना है, इसकी समीक्षा जो है हम लगातार लेंगे। बैठक में निर्णय ये भी हुआ कि जो भी हमारा जहां मजबूत जनाधार रहा उसको फिर से हम लोग जो है मजबूत उन इलाकों को हम लोगों को फिर से करना है। तो हम फैसला किए कि भाई झारखंड में विधानसभा वाइज हर महीने 2 दिन उस विधानसभा में हम गुजारने का काम करेंगे और बाकी कार्यकर्ता, पदाधिकारी, जो संगठन के कार्यकर्ता है यहाँ, इनको निर्देश दे दिया गया है कि जो
तो सुन लिया आपने। अगर आपको ये खबर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कीजिएगा। धन्यवाद।